Big udder size, heavy milk capacity, बेहतरीन बॉडी स्ट्रक्चर, लंबे ऊंचे कद काठी की, टॉप क्वालिटी की ताज़ा जनी हुई, पीछे फीमेल काफ यानी बछड़ी वाली ये गोमाता सेल के लिए अवेलेबल। वीडियो के अंदर गाय की पूरी डिटेल, प्राइस और ऑनर के कॉन्टैक्ट नंबर बताए जाएंगे, तो बने रहें अंत तक वीडियो के साथ में। नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं surbhi dairy farm और मैं प्रेमाराम स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से। और साथ ही हमेशा की भांति मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगी कि जिन भाइयों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया या जो भाई आज पहली बार चैनल के माध्यम से वीडियो देख पा रहे हैं, वो प्लीज़ अपने चैनल surbhi dairy farm को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें और पास में लगे हुए बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को सेलेक्ट कर लें, ताकि आपको आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो सके और आप एक ऐसे बेहतरीन पशु से वाकिफ हो सके और अपने लिए अच्छे पशु का सिलेक्शन जायज़ से जायज़ प्राइस पर कर सके। तो ये जो स्क्रीन पर आप एक टॉप क्लास की राठी नस्ल की गोमाता देख पा रहे हैं, ये सेल के लिए अवेलेबल है। गाय अपने तीसरे ब्यांत के अंदर जनी हुई है, यानी थर्ड लैक्टेशन में बच्चा दिया है और इसके नीचे फीमेल काफ यानी बछड़ी है, ताज़ा जनी हुई है, दो ही दिन इसकी डिलीवरी को हुआ है और नीचे बछड़ी है। अडर क्वालिटी आप देख सकते हैं, बहुत ही शानदार, fit tight compact heavy udder size, बेहतरीन क्वालिटी का बिग अडर साइज, पर्याप्त स्पेस वाले सुंदर दो रहे मुठिया थनों की बनावट, पॉली और नरम चौवाई की बड़ी बड़ी सिगरेट जैसी धारों वाली है, बिल्कुल सॉफ्ट चौवाई के अंदर। नाभि का शेप आप देख सकते हैं, बहुत ही सुंदर नाभि है जो अडर को गलकम्बल से कनेक्ट कर रही है और एक लंबी पतली ब्लैक गुच्छे की गुच्छेदार टेल है। सामने के पैरों पर सटीक जो राठी का हम्प होना चाहिए वो हम्प और एक सुंदर सी झूलती हुई झालरनुमा गल कंबल, चौड़े सीने की बनावट, शानदार मैणे सींगों के अंदर है, दोनों सींग मैणे कैटेगरी में और दोनों हिलते हुए, सुपर राठी है, अच्छी क्वालिटी की, फुल हाइट लेंथ की, लंबे ऊंचे कद की है, टॉप क्लास के ब्रीड करेक्टर है और अडर क्वालिटी की तारीफ जितनी बार की जाए उतनी कम। तो आज की ये गोमाता यासीन खान भाई ने सेल के लिए उपलब्ध करवाई। भाई का फार्म गांव 365 हेड, तहसील रावला, जिला श्री गंगानगर, राजस्थान के अंदर स्थित है। और इस गाय की मिल्क क्षमता पिछले ब्यांत के अंदर 15 से 16 लीटर के बीच पर डे की थी, तो इस बार इससे उम्मीद की जाती है कि गाय 16 लीटर से प्लस और 17 लीटर तक मिल्क निकाल देगी। अगर अच्छी खिलाई पिलाई हो तो 17 से प्लस जा सकती है, लेकिन 16 से 17 के बीच जरूर मिल्क निकालेगी। और इसकी प्राइस पचास हजार रुपये ओनर द्वारा डिमांड की गई है।
जिसके अंदर आप थोड़ी बहुत बार्गेनिंग कर सकते हैं। पशुओं की प्राइस में मोल भाव का ऑप्शन रहता है। इच्छुक बाहर से मेरी रिक्वेस्ट कि फार्म पर विजिट करें, जांचें परखें, देखें, अपने हाथ से मिल्किंग करें और फिर पशु को खरीदें, ताकि भविष्य में कोई शिकायत शेष ना रह जाए। वीडियो कैसी लगी अपनी राय कमेंट बॉक्स में दें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और सपोर्ट करें। अंत तक वीडियो देखने के लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद। नमस्कार।